हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं आशीष सुतार स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel my technical Gyan में। तो आज की video में मैं आपको बताऊंगा कि आप job winning upwork proposal कैसे लिख सकते हैं। ठीक है, तो इसके बारे में मैं आज आपको बताऊंगा कि आपको proposal लिखना कैसे, क्या स्ट्रेटजी आप यूज़ कर सकते हो आपको job विन करने के लिए। अगर आप बिगनर हो तो उसके साथ मैं आपको सैंपल भी दूंगा, एक जैसे कि data entry और ट्रांसक्रिप्शन से रिलेटेड, तो उसको आप देख के भी एक बार आइडिया ले सकते हो कि आपको proposal कैसे लिखना होता है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए मैं आपको कंप्यूटर स्क्रीन पर ले जाता हूं और बताता हूं कि आप job winning upwork proposal कैसे लिख सकते हैं। तो जैसे कि दोस्तों आप सब देख सकते हैं कि हम अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर आ गए। यहाँ पर आप मेरी upwork का सारा फीड देख सकते हो, यहाँ पर आप मेरी प्रोफाइल भी देख सकते हो। आप चाहो तो आपको अगर प्रूफ करना हो कि ये मैं जेन्युइन बता रहा हूँ या नहीं, तो मैं आपको ओवरव्यू में अपनी अर्निंग दिखा देता हूँ, ताकि क्या है उससे आपका ट्रस्ट बना रहे कि मैं जो बता रहा हूँ वो मैंने करता हूँ और मैं कमा सकता हूँ। देखिए यहाँ पे अवेलेबल बैलेंस आप देख सकते हैं एटी थ्री डॉलर पड़े हुए हैं और सिक्स डॉलर अभी पेंडिंग पड़े हुए और मेरा एक वर्क भी अभी चल रहा है, तो वो आप देख सकते हैं, वो मैं आपको बाद में कभी बता दूंगा। तो यहाँ पर अपन proposal भेजने पे आते हैं, तो अपन यहाँ फाइंड वर्क पर क्लिक करेंगे। ठीक है, मैं आपको सारी डिटेल में समझाऊंगा, तो आप video को पूरा ध्यान से देखना, कोई भी पॉइंट स्किप मत करना, तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप अपने अकॉर्डिंग job सर्च कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर अपन जैसे कि कोई भी एक job ले लेते हैं, जैसे कि मैं लेता हूँ यहाँ, जैसे कि लीड एजेंसी, चलो मैं hindi ट्रांसक्रिप्शन का करता हूँ तो मैं इसी को ले लेता हूँ। ठीक है, अगर आपके उससे कोई अलग रिलेटेड हो, जैसे आप data entry का करते हो तो उसका भी मैं proposal आपको बता दूंगा अभी। तो आपको दोनों वर्क सैंपल में आ, इस video के डिस्क <clears throat> दोनों वर्क सैंपल में इस video के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, तो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए यूट्यूब ट्रांसलेशन सर्विस, तो आप अगर ट्रांसलेशन कर सकते हो तो ठीक, नहीं कर सकते हो तो कोई टेंशन नहीं। जैसे मैं नहीं कर सकता तो मैं ट्रांसलेशन के वर्क नहीं लेते। सब टाइटलिंग मैं कर सकता हूँ, पर यहाँ पर वापस इंग्लिश का आ गया तो ये मैं नहीं कर सकता। ये मैंने अप्लाई कर दिया है, तो क्या पता आप क्या रिस्पॉन्स आता है, तो उसके बारे में आप पढ़ सकते हो। जैसे कि मैं कैसे लिखा, तो मैं आपको यहीं पे डायरेक्ट बता देता हूँ कि मैंने खुद ने सबमिट कर रखा है, तो आपको और ट्रस्ट हो जाएगा कि नहीं ये जो बताएगा इसने खुद ने सबमिट कर रखा है, तो आपके सामने होगा, आप देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे मैं इसको ओपन करता हूँ, व्यू proposal पर क्लिक करूँगा। यहाँ पर मैं आप देख सकते हैं कि मैं अपना खुद का ही proposal बता रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं आपको डायरेक्ट नया लिखूँ, नया लिख के भी बताऊंगा, उसके पर पहले मैं अपना बता देता हूँ। जैसे कि देखिए पहले क्लाइंट की रिक्वायरमेंट क्या थी वो देख ली, hindi ट्रांसक्रिप्शन टीम या इंडिविजुअल, उनको कोई भी एक चाहिए, या तो टीम चाहिए या इंडिविजुअल चाहिए। ठीक है, और looking for long term corporation और वन ईयर प्रोजेक्ट है इनका, तो उसके बारे में इन्होंने hindi ट्रांसक्रिप्शन का वर्क है, तो इसमें मैं एक्सपर्ट हूँ। तो मैंने यहाँ पर क्या किया, ये देखो मैं ज़्यादा बड़ा नहीं लिखता क्योंकि अब मेरे को उतनी ज़रूरत नहीं पड़ती इतना बड़ा proposal लिखने की, पर आप चाहो तो देखो अपने अकॉर्डिंग लिख सकते हो। अगर आप न्यू भी हो तो मैं आपको बताऊंगा कि आपको कैसा लिखना चाहिए सेलेक्ट होने के लिए। देखो सबसे पहले यहाँ पर हेलो सर वगैरह, इसमें इसमें क्या था, ये क्लाइंट एकदम नए थे तो मुझे इनका नाम यहाँ पर नहीं मिला। अगर ये क्लाइंट ने कोई job पोस्ट कर रखी होती तो मैं इनका नाम नेम फाइंड करके और यहाँ पर सर की जगह उनका नेम लिख देता, ठीक है। यहाँ पर जैसे कि अब मैं प्रोफेशनल ट्रांसक्राइबर हूँ तो मैं यहाँ पर उसने मैंने यहाँ पर ये लिख दिया। उसके बाद ये नेटिव hindi स्पीकर हूँ और फ्लुएंट इन इंग्लिश, ठीक है। एक्सपीरियंस के बारे में लिख दिया मैंने, और ये वर्क में एक्यूरेटली, क्विकली, एफिशिएंटली आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कर सकता हूँ। और मेरा एक सबसे बेस्ट मैं ट्रिक बताता हूँ आपको। मैं यहाँ पर क्या लिखता हूँ कि अगर जैसे कि क्लाइंट, अगर आप क्लाइंट को आप ऐसे बोलो कि आप मुझे हायर करने से पहले आप अगर चाहो तो कोई वर्क सैंपल या फिर मेरा सैंपल टेस्ट आप ले सकते हो आपकी बेटर सेटिस्फेक्शन के लिए। तो उससे क्या होगा कि क्लाइंट को भी एक बार थोड़ा सा ट्रस्ट बिल्ड होता है। ये इस तरह से मैंने वर्क लिया था। मैं अपना पहला वर्क कैसे लिया था उसका भी थोड़ा मैं आपको डिटेल दे देता हूँ। तो पहला वर्क मैंने अपना जो upwork पे लिया था उसमें ये कंडीशन हुई थी कि क्लाइंट ने पच्चीस डॉलर में वो प्रोजेक्ट डाला था। मैंने क्या किया कि उसकी थोड़ी सी बिड लो कर दी। आप बिड लो भी ट्राई कर सकते हो। मैंने बीस डॉलर कर दी थी तो क्लाइंट ने वैसे हायर भी कर लिया और उस तरह से मेरा काम हो गया, ठीक है। फास्ट टी ए टी यानी कि टर्न अराउंड टाइम होता है कि मैं फटाफट आपको काम करके दे दूंगा। टाइपिंग स्पीड आप यहाँ पर लिख सकते हो और थैंक यू, बेस्ट रिगार्ड और अपना नेम, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पर जैसे कि आपके data entry से रिलेटेड है तो मैं data entry लिख देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर अपन फर्स्ट में पहले फाइंड वर्क पर चलते हैं और यहाँ पर अपन जैसे कि मेरे कैटेगरी से ही ले लेता हूँ मैं data entry. तो यहाँ पर मैं अब आपको data entry का proposal डायरेक्ट सबमिट करके बता दूँ। सबमिट नहीं करूँगा, मतलब आपको पूरा लिखा लिखा है, कॉपी पेस्ट क्या करना है, कैसे क्लाइंट का नाम फाइंड करना है, वो सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए चौदह सौ पैंतीस job है। अब ये चीज़ ध्यान रख लेना कि चौदह सौ पैंतीस job है तो इसका मतलब ये नहीं कि ये आपको तुरंत मिल जाएगी, आप में वो स्पेशलिटी होनी चाहिए। अब कुछ लोग बोलते हैं कि नहीं सर job नहीं मिलती है, तो मैं कह रहा हूँ आप ट्राई करो। एक क्या होता है, अभी इसमें proposal पेड हो गए तो ये वेबसाइट अब फ्री रही नहीं, क्योंकि इसमें केवल बीस परसेंट, बीस proposal जो होते, कनेक्ट जो होते हैं वो आपको फ्री मिलते। तो आप क्या करिए करिए कि आप ट्राई ये करिए कि आपको जो बेस्ट job आपके लिए सूटेबल हो, जिसको आप हंड्रेड परसेंट कर सकते हो, जिसके आप बढ़िया से बढ़िया proposal लिख सकते हो, तो उसको आप ट्राई करिए, ठीक है। जैसे एक्सेल गुरु स्पेशलिस्ट, तो looking for expert Expert level data entry specialist, ठीक है। तो यहाँ पर आप अगर आपको ये सूटेबल हो तो आप देख सकते हैं पेमेंट मेथड इस क्लाइंट का वेरीफाइड है। आपको ये चार चीज़ें देखनी है जो मैं आपको बता रहा हूँ। पहले तो यहाँ पेमेंट मेथड वेरीफाई होना चाहिए। स्टार तो देखो कोई मैटर नहीं करता, क्योंकि अभी ये जैसे क्लाइंट नया हो तो उससे क्या मैटर नहीं होगा ये इसका, ठीक है। मतलब तीन हज़ार प्लस डॉलर ये क्लाइंट स्पेंड कर चुके हैं। उसके साथ ये आप देख सकते हैं, जैसे अपन डाटा एंट्री प्रोजेक्ट, इस पर क्लिक करके मैं आपको proposal पेज की बता देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आपने क्लिक किया, अब आप इनको दस freelancer चाहिए, ठीक है। आप यहाँ पर देख ही लिए, इनको लेवल चाहिए एक्सपर्ट, ठीक है। तो अगर जैसे कहीं हावर्ली job होती है तो आपको इस लेवल के हिसाब से पे करना पड़ता है, ठीक है। जैसे कि मैं बता दूँ, अगर आप बिगनर होंगे, यहाँ पर ये डाल देते हैं कि मतलब बिगनर लेवल, तो आप क्या कीजिए, या इजी या मतलब वो होता है, तो उसमें आप क्या कीजिए कि लो बिड रखिए, जैसे पाँच डॉलर छः डॉलर हावर्ली हो तो। उसके बाद इंटरमीडिएट में आप दस पंद्रह और एक्सपर्ट में फिर इन क्लाइंट की देख सकते हो। यहाँ पर देखो कुछ क्राइटेरिया होते हैं आपके प्रेफर्ड क्वालिटी, ठीक है, क्वालिफिकेशन। तो यहाँ पर आप चाहिए जैसे इंडिपेंडेंट तो है अपन, job सक्सेस रेशो रेशो तो अपना तो हंड्रेड परसेंट है। यहाँ पर इंग्लिश लेवल में नेटिव अपन नहीं है, और उसके बाद वन के डॉलर अपन ने अभी तक इसमें अर्निंग नहीं की है, तो चलो इस job में अपन नहीं भेज सकते। तो इस तरह से आप ये क्राइटेरिया देखिए, मैं आपको पूरा इसका एकदम परफेक्ट सब बताऊंगा, आप ध्यान से इसको देखते रहिए। जैसे अपन ये job ले लेते हैं यहाँ पर, क्योंकि मैं ऐसी job फाइंड कर रहा हूँ तो आपको सारा कुछ बता सकूँ। यहाँ पर देखिए आप proposal रेट भी देख सकते हैं, बीस से पचास proposal यहाँ जा चुके हैं और एक का इंटरव्यू हो रहा है। तो यहाँ पर आपकी पॉसिबिलिटी बहुत ही कम पड़ती है कि इसी इस तरह की अगर कोई कंडीशन हो जाए तो आपको proposal वहाँ पर सेंड नहीं करना है, ठीक है। एंड लेवल यहाँ पर देख लेना है, बजट देख लेना है, इस डिस्क्रिप्शन को जितना हो सके आराम से पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद इस Google Drive inputting Excel spreadsheet, ठीक है, जो इसमें कोई जो डाटा दिया जाएगा अपन को गूगल ड्राइव से, तो उसको जो एक्सेल स्प्रेडशीट होती है उसमें आपको डालना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर इसको आप कंप्यूटर में करेंगे तो आपको स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो होता है, ये जो फीडबैक होता है ये freelancer देता है क्लाइंट को, और ये जो होता है ये टू freelancer यानी कि क्लाइंट ने उसको दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि इस लाइन से कोई मतलब नहीं, आपको इस लाइन में क्लाइंट का कहीं भी नाम निकालना है। तो यहाँ पर आप देखोगे तो बहुत मोस्टली जो कुछ जो होते हैं वो नाम लिख देते हैं क्लाइंट का, और कुछ जो होते हैं वो नहीं लिखते। तो आप अपने हिसाब से इसको चेक करिए। जैसे कि यहाँ पर ये यहाँ पे आ रहा है एमडी अजरुल इस्लाम, तो ये एक नाम अपन को यहाँ पर मिल गया है। इसको और रीवेरीफाई करना चाहे तो आप थोड़ा सा और नीचे कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ठीक है। तो यहाँ पर अपन को और कहीं नाम नहीं, यहाँ पर जैसे एक दो एक और मिल गया, I found mister excellent client, ठीक है। तो ये जो अजरुल इस्लाम है तो ये इनका नाम हो गया। तो अब अपन इन नेम को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो आपने पूरा जॉब डिस्क्रिप्शन पढ़ा, क्लाइंट ने क्या डाला है, उसके बाद यहाँ पर लेवल देखा, आपको रेट सूट कर रही हो तो अगर आप बिगनर हो तो मैं कहता हूँ कि आप थोड़ा सा घटा के लो, जैसे कि वैसे अगर दस डॉलर ठीक है, अगर इस जॉब के लिए ठीक हो तो ठीक, और आपको लगता है कि नहीं यार मैं थोड़ा सा कम में भी कर दूंगा तो आप कर सकते हो, क्योंकि आपको शुरू शुरू में काम लेना है, न कि आपको पैसा बनाना, मतलब पैसा भी बनाना है पर थोड़ा सा आपको झुकना तो पड़ेगा ही है। उसके बाद यहाँ पर आपको करना है सबमिट proposal, ठीक है। यहाँ पे आपको हमेशा कनेक्ट का ध्यान रखना है कि दो कनेक्ट यहाँ पर रिक्वायर्ड है, ठीक है। और आपके कितने, आपको शुरुआत में स्टार्टिंग जो फ्री अकाउंट आप बनाते हो उसमें बीस मिलते हैं। यहाँ पर मैं सबमिट है proposal करूँगा, ठीक है। यहाँ पर जैसे ये पे, पेज ओपन होता है, मैं आपको proposal दिखा देता हूँ। जैसे कि ये होता है, एक तो ये data entry job से proposal sample, ठीक है। तो डियर हायरिंग मैनेजर, अगर आपको नाम नेम मिले ही नहीं उसका तो आप ये लिख सकते हो डियर सर मैम, अगर आपको थोड़ा सा आइडिया लग रहा हो तो, नहीं तो हायरिंग मैनेजर लिखिए, थोड़ा वो भी अच्छा लगता है। उसके बाद यहाँ पर आप एक काम करें, मैं इसको ये जो proposal है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपने इस गूगल डॉक्स का लिंक डाल दूंगा, आप डायरेक्ट ही जाके वहाँ से आप देख लेना, डाउनलोड कर लेना, ठीक है। यहाँ पर आप कुछ बुलेट पॉइंट हमेशा नोटिस बुलेट पॉइंट हमेशा डालिया करिए, जैसे कि एरर फ्री डॉक्यूमेंट दूंगा, फास्ट एंड एक्यूरेट दूंगा, ठीक है। आप अगर टाइपिंग से रिलेटेड कुछ वर्क हो रहा है तो सिक्सटी वर्ड पर मिनट लिखिए, और डिलीवरी, ठीक है। तो यहाँ पर आप जैसा अपना ईमेल, स्काइप आईडी वगैरह कुछ फर्दर आप अगर आप डालना चाहते हो तो यहाँ पर डाल सकते। वैसे आपको इतना डालना नहीं है, पर मैं आपको बता रहा हूँ कि मेरे ओर से मैं सारी पॉसिबल चीज़ें आपको बता रहा हूँ, ठीक है। और आप यार thank you, best regard, warm regard, आपकी मर्जी हो। जो ट्रांसक्रिप्शन के proposal, यानी ट्रांसक्रिप्शन क्या होता है, ऑडियो टू जो ऑडियो वीडियो या होता है उसको टेक्स्ट में कन्वर्ट करना। तो यहाँ पर भी आप ऐसा के ऐसा ये कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा का पूरा कि क्या होता है, ये थी एक्सपीरियंस ले आपको जो कुछ मेन पॉइंट है, जैसे क्या क्या आपको बताने में एक तो आपको जैसे कि ग्रेटिंग करनी है, thank you for posting this job, ये आप चाहो तो ऑप्शनली लिख सकते हो। एक्सपीरियंस बताना है आपको, आप उस काम में कितने एक्सपर्ट हो उसके बारे में बताओ। आपका अगर कोई पास्ट प्रोजेक्ट हो तो मैं आपको बताऊंगा, जैसे कि आपको उसको सबमिट जरूर करना है। जैसे कि मैं इसको यहाँ से कॉपी करता हूँ, एक बार आपको थोड़ा सा आइडिया दे के बताता हूँ, ठीक है। जैसे मैंने इसको किया यहाँ पर कॉपी, और यहाँ पर ये आ रहा है, जैसे कि यहाँ पर मैंने आपको स्पेशलाइज प्रोफाइल बनाने में आपको आगे सिखा दूंगा। वैसे मैंने पहले video बना रखी है पर वो थोड़ी सी उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है तो मैं उसको रीअपलोड अच्छे से बना दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको प्रोफाइल आप सिलेक्ट कर सकते हो, जैसे data entry या ट्रांसक्रिप्शन, मैंने दो प्रोफाइल इसमें स्पेशलाइज प्रोफाइल बना रखी है, तो वहाँ से आप कर सकते हो। अभी डाटा एंट्री है। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे आइए, आप बिड रेंज जैसे कि दस डॉलर, तो इसमें आप चाहो तो आठ सात आपके हिसाब से अगर आपको लगता है कि मैं कम में कर दूंगा तो वो यहाँ पर आपको प्रोजेक्ट करने में कितना दिन लगेगा, तो लेस देन वन वीक में हो जाएगा, क्योंकि दस डॉलर का प्रोजेक्ट है तो इतना कुछ बड़ा होगा नहीं। आप यहाँ पर जैसे कि मैं इसको पेस्ट करता हूँ, ठीक है, ये चीज़ जैसे मैंने पेस्ट करी। अब मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, जैसे ये स्काइप अपन ने डाला तो उसमें क्या होगा, ये स्काइप इसने डायरेक्ट ही देखिए यहाँ पर आप वो चीज़ें हर कुछ नहीं डाल सकते जो upwork थोड़ा सा इसको upwork की पॉलिसी के अगेंस्ट है कि आप क्लाइंट्स को बाहर बात नहीं कर सकते। यहाँ से मैं स्काइप हटाऊंगा तो ये थोड़ा सा सेट हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए ये हो गया। आपको यहाँ पर एक चीज़ और बताता हूँ, आप ग्रामर हमेशा डाउनलोड करिए कि अगर आपको कोई भी मिस्टेक होती है ग्रामर में तो आपका अच्छा सा इम्पैक्ट इसमें से आ जाए और आपके सारे एक्यूरेट चीज़ें हो जाए। यहाँ पर आपने अगर कोई पिछला काम कर रखा हो तो यहाँ पर आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके एक डॉक्यूमेंट्स हमेशा अपलोड करें ताकि क्लाइंट को क्या है कुछ पोर्टफोलियो मिल सकता है। और बेस्ट पॉसिबल हो तो आप एक छोटा सा, जैसे कि आपने ये proposal क्लाइंट की जॉब रिक्वायरमेंट पढ़ी, आप उसको इस तरह से समझाए, जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, एक डेमो देता हूँ। आपने अपना मोबाइल सामने पकड़ा और आप उसको क्लाइंट को ये ये बताओ कि आप कैसे करेंगे। जैसे कि उसको आ, आपका काम आया, आपको पीडीएफ टू वर्ड में कन्वर्जन करना, फॉर एग्जांपल ले लो, तो आप उसको बताओ कि सर मैं ये, ये मतलब पूरी ट्रिक मत बताओ, थोड़ा सा आइडिया दो उसको कि हाँ मैं मैन्युअली वर्क करूँगा, मेरी टाइपिंग स्पीड ये है, टाइपिंग स्पीड के अगर आपके कुछ सैंपल हो तो उनको डालो। ये सबसे बेस्ट तरीका है क्योंकि आज बहुत ही कंपटीशन ज़्यादा है। तो मैंने आपको देखो मेरे हिसाब से जो बेस्ट ट्रिक थी वो मैंने बता दी। अब मैं आपको एक चीज़ चलो इससे हट के बताता हूँ, आप यहाँ पर एक चीज़ बताता हूँ मैंने, ये तो इस तरह से आपको proposal भेजना ये बात हो गई। अब मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ बताता हूँ, ये देखिए एक कोई अभय दुबे करके हैं जिन्होंने मेरे को comment भेजा, आ, comment किया था मेरे video पर, I need a help for freelancing work PDF to Word, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ था कि मैं इनको रिप्लाई नहीं कर पाया था क्योंकि मैं उस समय यूट्यूब पर आ, मतलब ऑनलाइन नहीं था, तो मैंने इसको नहीं देखा था। तो आपको तो मैंने क्या है कि अपना मेल भी दे रखा है अपने कुछ video में, इसी video में भी था, तो इन्होंने क्या किया मुझे मेल भी किया। तो मैं आपको ये इसलिए बता रहा हूँ क्या कि अगर आपको कोई हेल्प चाहिए तो आप मुझे मेल करिए। इस न, इस video के डिस्क्रिप्शन में भी आपको मेल और अपना WhatsApp नंबर दे दूँ। अगर आपको कहीं भी दिक्कत आती है तो आप मुझे सेंड करिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये मुझे freelancing से वर्क मिला है, मेरे समझ में नहीं आ रहा है इसमें क्या करना है, प्लीज़ हेल्प मी फास्ट। तो यहाँ पर ये डॉक्यूमेंट्स मैं आपको कभी अच्छे से डिटेल में इसको खोल के बताऊंगा कि इस डॉक्यूमेंट्स में क्या था। तो देखो मैंने क्या सीधा hindi में लिख दिया, भाई ये वर्क कहाँ से मिला आपको, फेक है, टाइम इसमें पहले पैसों की डिमांड कर रहे हैं, ठीक है, उसमें कुछ पैसे मांग रहे थे। डोंट पे मनी, अगर कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे मैसेज कर देना WhatsApp पर, और ये मैंने WhatsApp नंबर दे रखी है, आपको भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा अगर कोई प्रॉब्लम है तो, ठीक है। इन्होंने पूछा ठीक है okay but how can do it, अगर इसको कैसे करना है, तो मैंने इनको पूरा डिटेल में डिस्क्रिप्शन भेज दे, भेज दिया यहाँ पर कि आपको इसको करना कैसे है। उसके बाद ठीक है भाई मुझे ये freelancing से मिला है, बट उन्होंने पूछा कि ये रियल होता है या फेक, उस तरह से मेरे से कुछ पूछा तो मैंने बताया कि उनमें रियल भी होता है फेक भी होता है। freelancing में ये होता है कि उसमें क्या आराम से job पोस्ट करना बिल्कुल ही ईजी होता है। तो कितने ही लोग क्या करते हैं कि सारे फेक और बाहर बुलाते हैं, इस तरह से कंडीशन होती है, तो आप वो मत करिया करिए, ठीक है, ध्यान रखिया करें। कोई प्रॉब्लम हो तो मुझसे पूछिए, मैं आपकी हेल्प करने को तैयार हूँ, आपके साथ हमेशा रहूँगा, ठीक है। इन्होंने बस लास्ट में मुझसे पूछा थैंक यू वेरी मच, अगर मुझे आपसे कोई हेल्प चाहिए तो मैं आपसे हेल्प ले सकता हूँ, ठीक है। तो मैंने कहा ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं। तो इस तरह से यही होता है कि भैया अगर साथ में जुड़ोगे तो हेल्प करूँगा, अगर नहीं जुड़ोगे तो हेल्प कैसे कर सकता हूँ।
तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको इस video में बताया कि आप upwork का proposal कैसे लिख सकते हैं, मेरे हिसाब से आप बेस्ट से बेस्ट proposal लिखने का ट्राई करिए। थोड़ा सा पाँच से दस मिनट उसको आराम से सोचिए कैसे आपको लिखना है, क्या job प्रोवाइड कर रही है, क्या आप उसकी रिक्वायरमेंट को मीट करते हैं, ये सारी चीज़ें आप जाने उसके बाद ही proposal भेजें। तो ठीक है, तो इस तरह से आपको proposal लिखना है। अगर आपको video अच्छी लगी हो तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।